Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हमने median को स्टार्ट किया था और उसमें हमने median को समझा था कि बेसिकली median क्या है और median को आ, किस यूज में लेकर के आते हैं और median बेसिकली किस तरीके से कैलकुलेट होता है, जिसमें कि हमने इंडिविजुअल सीरीज में भी करा और हमने discrete series में भी करा। अब आज की क्लास में हम continuous series में सीखते हैं और इसको हम फिर कंटिन्यू करेंगे। तो बच्चे ये सीरीज कौन सा है आप अपने सामने स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। इस सीरीज को हम बोलते हैं continuous series. Continuous series क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पर आपका जो डेटा है वो बिल्कुल आपका एब्सोल्यूट गिवन नहीं है, ये तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो गए, डेटा आपका एक रेंज में गिवन है। और आप मीन का याद करें कि मीन की क्लासेस में मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियर किया था कि आपका जो है continuous series क्या होता है, इंडिविजुअल सीरीज क्या होता है और discrete series क्या होता है। ये पूरे स्टैट्स में आपके काम आने वाली चीज है। तो अगर आपने नहीं उसको देखा है तो आप प्लीज उसको देख लीजिएगा, पूरे स्टैट्स में वो चीजें बार बार रिपीट होंगी, तो एक बार सीख लेंगे तो आपके लिए, आपके पास हमेशा के लिए सहूलियत हो जाएगा। चलिए देखिए बच्चे, बात करते हैं सवाल की। तो continuous series है जहां पर डेटा आपके पास में एब्सोल्यूट गिवन नहीं है, डेटा एक रेंज में है। फॉर एग्जांपल जैसे मार्क्स देख रहे हैं तो ये नंबर स्टूडेंट 10 स्टूडेंट के एग्जैक्टली कितने मार्क्स हैं वो नहीं मालूम, पर इनके मार्क्स 0 से 10 के बीच में है, आपको ये पता है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो 0 से 10 के बीच में 10 स्टूडेंट मार्क्स है। तो पहला काम आपको को क्या करना है इसमें, आप यहां पर एफ से आप सी एफ कैलकुलेट करेंगे। और कैसे, पहला आपका सेम रहेगा, थोड़ा सा इसको और डार्क करने की नीड है। हम्म, फर्स्ट आपका सेम रहेगा 10, देन ऐड करोगे इसमें 19 और 25 ऐड करोगे तो 45, 44 और 30 ऐड करोगे तो आपका 74 और आप 16 ऐड करोगे तो आपका 90 और आपके पास में ये आ गया 100। और आपको क्रॉस चेक करना है कहीं पर आपकी गलती तो नहीं हुई है, तो सिग्मा एफ वी करके देख लिया करो आप। तो ये आपका क्या आया, आपका ये 100 आया। तो लास्ट और ये सेम हो तो बिल्कुल आपका ठीक चल रहा है। अब देखो बच्चे, साइज ऑफ median कैसे निकालेंगे इसको भी समझेंगे आप। साइज ऑफ median, तो कंटिन्यूस अब तक तो आप ये कर रहे थे क्या, n plus one divided by twelfth term, ये कर रहे थे अभी तक हम, लेकिन जब continuous series होगा तो ये नहीं लगेगा। उसमें आपका ये होता है n upon two with term plus one नहीं होता है। अब आप सोच रहे होंगे सर ऐसा क्यों, क्योंकि देखिएगा आप असेंडिंग ऑर्डर से कैलकुलेट करें या आप डेटा को डिसेंडिंग ऑर्डर में आप रख के कैलकुलेट करें, आपका आंसर सेम आना चाहिए, वो आपका एन अपॉन टू से ही आएगा। तो आपका एन अपॉन टू, तो साइज ऑफ median मतलब कि मिडल टर्म कहां पर मिलेगा, यहां पर मिलेगा। तो size of median, size of median n, n क्या हमारे पास में, एन हमारे पास में 100 डिवाइडेड बाय टूथ टर्म। अब इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो क्या है हमारे पास में 50 एन बाई टू एथ। तो बस यहाँ पर आपके पास में median का जो फॉर्मूला है आपका एन बाई फिफ्टीन, तो कौन से आपके इंटरवल में है एन बाई फिफ्टीन? फिफ्टी। तो फिफ्टियथ किसमें आपका आएगा? इसमें तो नहीं आएगा ना, इससे नेक्स्ट यहाँ पर ये आपका, ये आपका 50 इसमें आएगा, समझ गए जी। तो ये आपके पास में ये 50, क्योंकि आपका जो है सी एफ में देखते हैं तो ये तो आपका कम है, इससे नेक्स्ट पे आ जाइए, इसमें आपका 50 आ रहा है, क्योंकि 45 से लेकर के 74 तक आपका ये इंटरवल काम कर रहा है। सिखाया था मैंने लास्ट क्लास discrete series में, तो आपके पास 50 है तो इसमें नहीं, इससे अबव वाले में जाओ तो इसमें आपको मिलेगा। तो अब बस इसमें चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। क्या क्लियर होनी चाहिए आपको कि इसमें सबसे पहली चीज तो आपको ये पता होनी चाहिए कि आपका ये आपके पास में जो आपने मार्क करा ये आपका बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करेगा, एफ को। ये आपके पास में एफ को रिप्रेजेंट करेगा। तो कुछ चीजें मैं लिख लेता हूं, उसका फॉर्मूला पहले आप देख लेंगे। देखिएगा, median equals to L plus N by two minus C F N by two th term होता है बेसिकली, ठीक है, minus C F upon F into I. अब जरा अपने क्वेश्चन को देखेंगे तो उसमें एल, तो जिस इंटरवल को आपने सेलेक्ट किया है बच्चे उसकी लोअर लिमिट क्या है, 30। आई इंटरवल क्या चल रहा है, गैप कितने का चल रहा है, 10 का। एफ, एफ क्या है आपका, जिस इंटरवल को सेलेक्ट करा उसमें एफ क्या आ रहा है आपका, 30। और सी एफ जिस इंटरवल को सेलेक्ट करा उसमें ये सी एफ है, बट इससे हम अब ऊपर वाले को लेते हैं 44। तो बस अब आपको, आपके लिए कुछ भी यहाँ पर कठिनाई नहीं है, सब चीज आपके लिए बहुत आसान बन गई है। वो कैसे, अब आप निकालोगे इसका median, तो median इक्वल्स टू आपका L thirty plus N by two minus C F upon F into I ten. तो आपके पास में median equals to thirty plus six by thirty into ten. तो आप सॉल्व करेंगे, ये कट गया आपके पास में, और आपके पास में दो, m equals to thirty plus two and m equals to thirty two आपका median है। ये आपका फाइनल आंसर है। क्लियर है बच्चे? तो इस तरीके से आप अपना median कैलकुलेट करेंगे continuous series के केस में। कोई डाउट किसी बच्चे को? तो ये आप उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट तो खैर आपका अलाउ है नहीं, पर आप देख लीजिए एक बार, फॉर्मूला आप लिख लें, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको करना है।
इस क्वेश्चन को देखें, लास्ट में 90 टू 99 है, लास्ट में 90 टू 99। इसको मैं शिफ्ट करता हूं, नहीं फिर भी वही फर्क नहीं पड़ता, छोटा करता हूं थोड़ा सा। हम्म, देखें बच्चे, अब आप देखें यहां पर, आ, यहां पर भी आपको find the median of the distribution, तो आपको median निकालना है। लेकिन आप इस बात को समझिएगा कि यहां पर आप median निकालने जा रहे हैं, तो मैंने हमेशा कहा था कि आप, आप अप्लाई तभी कोई मेथड कर सकते हैं जब आपके पास में या तो इंडिविजुअल सीरीज हो या discrete series हो या continuous series अगर है भी तो उसका एक्सक्लूसिव होना चाहिए, क्योंकि continuous series में तो मिड वैल्यू भी आता है, continuous series में तो लेस देन भी आता है, continuous series में तो मोर देन भी आता है, continuous series में तो इंक्लूसिव भी आता है, continuous series में तो एक्सक्लूसिव भी आता है। तो continuous series का एक्सक्लूसिव, आ, जो है वो होना चाहिए, तब जाकर के वहां पर कोई मेथड आप अप्लाई कर सकते हो। बट यहां पर देखते हैं continuous series तो मिल गया आपको, बट उसका इंक्लूसिव पार्ट है। अब ये एक्सक्लूसिव और इंक्लूसिव क्या होता है, इसके लिए बच्चे मेरे मीन की क्लासेस में जब मैं continuous series पे आया था वो एक क्लास देख लीजिएगा, उसमें पूरा इंट्रोडक्शन है continuous series का कि मिड वैल्यू क्या होता है, मिड वैल्यू एक्सक्लूसिव क्या होता है, इंक्लूसिव क्या होता है, लेस देन क्या होता है, मोर देन क्या होता है, इंक्लूसिव से एक्सक्लूसिव में कैसे जाते हैं, मिड वैल्यू से एक्सक्लूसिव में कैसे जाते हैं, एक्सक्लूसिव से मिड वैल्यू में कैसे जाते हैं, लेस देन से एक्सक्लूसिव में कैसे जाते हैं, एक्सक्लूसिव से लेस देन में कैसे जाते हैं, मोर देन से एक्सक्लूसिव में, एक्सक्लूसिव से मोर देन में, ये सारा इंट्रोडक्शन मैंने एक क्लास में आपको बताया है। तो उस क्लास को एक बार प्लीज आप देख लेंगे तो आपको ये सिर्फ बात कोई एक क्वेश्चन की नहीं है, वो पूरे स्टैट्स में ही आपके यूज होने वाला है। एक बार सीख लीजिए और हमेशा के लिए इसका यूज कीजिए। खैर यहां पर बात करते हैं median की। तो median में अगर आप देखते हैं तो यहां पर आपके पास में जो है एक इंक्लूसिव सीरीज है। क्या है इसमें? इंक्लूसिव सीरीज। तो इंक्लूसिव सीरीज को फर्स्ट ऑफ ऑल कोई आप मेथड अप्लाई करें, कुछ आप कैलकुलेट करें, उससे पहले आपकी प्रायोरिटी क्या रहनी चाहिए कि continuous series का एक्सक्लूसिव हो। तो इसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको, इसको आपको एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा। वो कन्वर्ट करना आपको आता है, फिर आप median निकालो। आपके पास तो थोड़ा सा समय है, आप इसको जरा फटाफट कैलकुलेट करो, क्योंकि अब तो आप कैलकुलेटर का इस्तेमाल कर सकते हो। हाँ, स्टैट्स है ना तब मुश्किल हुआ करती थी, कब? जबकि कैलकुलेटर नहीं हुआ करता ना, सारा जोड़ो, डिवाइड करो, पॉइंट मिलाओ, तो बड़ा टाइम कंज्यूमिंग। अब स्टैट्स बहुत आसान है कैलकुलेटर के टाइम पे, जल्दी करें इसको। देखो बच्चे कैसे करेंगे, आपको अगर आ रहा है तो आप करते हुए चलिए, मैं यहां पर सॉल्व करवा देता हूं। देखो हम्म, पहले आप एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करेंगे यहाँ पर, तो आपके पास जो एक्स है उसको तो कैसे कन्वर्ट होगा, देखिए आपका जो अपर लिमिट है 19 और लोअर है 20, इसमें गैप आ रहा है, कंटिन्यू से स्टार्ट होता है। जैसे पीछे क्वेश्चन देखा आपने, कोई गैप नहीं था पिछले क्वेश्चन में, अगर देखें तो आप 10 से तो 10 से स्टार्ट हुआ, तो इसे एक्सक्लूसिव कहते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखें तो एंड 19 पे हुआ, स्टार्ट 20 से हुआ, तो ये इंक्लूसिव हुआ। तो इस केस में क्या करते हैं, जो इसके और इसके मतलब 19 और 20 का जो गैप है, बेसिकली क्या गैप है, 1। गैप हमेशा जरूरी नहीं 1 ही हो, कुछ भी हो सकता है, आपको ये फिक्स है कि उसको आपको 2 से ही डिवाइड करना पड़ता है, तो 0.5 आपका आया। क्लियर है? तो बस आपके लिए चीजें आसान है। अब सबके लोअर लिमिट में से 0.5 माइनस करोगे 9.5 और अपर लिमिट में प्लस कर दोगे, लोअर में माइनस अपर में प्लस 19.5, लोअर में माइनस करोगे तो 19.5 और इसमें प्लस कर दोगे तो 29.5। अब बार बार करने की प्लस माइनस जरूरत नहीं है, एक बार समझ में आ गया 10 का गैप है तो बस कंटिन्यू करो। 19.5, 39.5, 39.5, 49.5, 49.5, 59.5, 59.5, 69.5, 69.5, 79.5, 79.5, 89.5 और यहाँ पर आपका 89.5, आपका 99.5, ये आपका क्या हो गया। और फ्रीक्वेंसी पे कोई भी इसका इंपैक्ट नहीं पड़ता है, फ्रीक्वेंसी पे कोई भी प्रभाव इस चीज का नहीं पड़ेगा। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया एक्स कॉलम। बस इसमें थोड़ा सा आपको डेटा को चेंज करना होता है, फ्रीक्वेंसी वही रहेगा। अब बस यहां से आपको क्या करना है, यहां से आप अपना एक टीएफ निकाल लीजिए। सीएफ क्या होगा, पहला आपका क्या है 7, ऐड करेंगे इसमें 15 तो 22, इसमें 18 ऐड करेंगे तो 40, 25 ऐड करेंगे इसमें तो 65 और 30 ऐड करेंगे तो इसमें 95, 20 ऐड करेंगे इसमें तो 105 और फिर 10 115 और 16 ऐड करेंगे मतलब 15 130 131, 7 ऐड करेंगे तो 138 और 2 ऐड करेंगे तो 140। तो ये मेरे पास में क्या आया, ये मेरे पास में सीएफ आ गया।
ठीक है बच्चे, क्लियर है? अब बस आप यहाँ पर क्रॉस चेक करने के लिए आप ये काम कर सकते हैं कि आप चेक कर सकते हो कि आप अपना ये थोड़ा सा लाइट कलर चलेगा यहाँ पे, हम्म। यहाँ अगर आपको टोटल करना है तो क्या करोगे, तो सात पाँच बारह, बारह आठ बीस, बीस पाँच पच्चीस, पच्चीस और छह इकतीस, इकतीस और आपका सात अड़तीस, अड़तीस दो चालीस, चार, तो चार और एक पाँच और छः, छः दो आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और एक चौदह, तो वन फोर्टी। तो समीशन एफ वन फोर्टी, और ऑलवेज ये इक्वल आता है, पर फिर भी करके देख लिया करो ताकि कोई गलती हो तो पकड़ में आ जाए। अब भाई हाँ, यहाँ पर हम आज कंटिन्यू करेंगे तो क्या करेंगे, size of median, size of median जो कि क्या फॉर्मूला होता है, एन बाय टू एथ टर्म। तो size of median, size of median N क्या है मेरे पास में, one forty upon two th term. Size of median equals to seventieth term. तो सत्तरवां स्थान की अगर मैं बात करूँ तो देखते हैं अपने सीएफ के अंदर ये चीज आप कहाँ से ढूंढ पाओगे। तो सीएफ के अंदर पैंसठ है, यहाँ तो नहीं, सत्तर यहाँ मिलेगा इसके अंदर। क्लियर है जी, सत्तर। तो बस अब अपना फॉर्मूला लिखें अब यहाँ पर कि median equals to L plus N by two minus C F upon F into I. अब यहाँ पर आपका एल क्या है, तो जिस इंटरवल को सेलेक्ट किया है उसके अंदर लोअर लिमिट क्या है आपका, आप अपने इसके अकॉर्डिंग चलेंगे, किसके अकॉर्डिंग, एक्सक्लूसिव के अकॉर्डिंग। तो लोअर लिमिट क्या है 49.5 और आपका आई क्या है इसमें 10 और आपका इसमें एफ क्या है, एफ तो आपका ये है आपका 30 क्योंकि, और आपका इसमें सी एफ क्या है, तो सी एफ आपका इसमें 65 है। तो बस आपके लिए चीजें बहुत अब आसान हो चुकी हैं। तो यहाँ पर आप निकालेंगे median इक्वल्स टू आपके पास में एल, तो एल आपके पास में 49.5 minus sorry plus N by two, N by two क्या है हमारे पास में 70 minus C F, C F क्या है 65 अपॉन एफ, एफ क्या है मेरे पास में, एफ मेरे पास में 30 है और इन टू आई क्या है 10 है। तो सॉल्व करेंगे median इक्वल्स टू 49.5, ये आपका कट गया, प्लस ये आपका पांच बटा तीन आया। क्लियर है जी?
आगे सॉल्व करते हैं हम, median इक्वल्स टू 49.5। कैलकुलेटर है, ज्यादा माथापच्ची करने की आवश्यकता आपको नहीं है, ठीक है। खैर कर सकते हो तीन, लेकिन अब चलिए कर देते हैं ना पॉइंट पॉइंट सब लेकर के। 1.66, 1.66 एंड प्लस 49.49.5, तो आपका median इक्वल्स टू क्या आया, fifty one point, fifty one point one six six. ठीक है जी, क्लियर है, median बिल्कुल सही।